दोस्तो क्या आप भी अपने Instagram एकाउन को पर्मनेंटली डिलीट करना चाहते हैं क्या हमेशा के लिए आप अपने Instagram एकाउन को बंद करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है दोस्तो आपके जनकारी के लिए मैं बदा दूँ कि Instagram का अपडेट आने के बाद शुरू करते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से Instagram account को delete किया जाता है तो सबसे पहले दोस्तो हम चलते हैं अपने home screen पर आपको इस starting से मैं बताता हूँ कि किस तरीके से Instagram account को delete किया जाता है तो सबसे पहले दोस्तो हम क्या करेंगे सबसे पहले हम अपने Instagram application को open करेंगे देखने को मिलता है अब दोस्तों आपको करना क्या है आपको नीचे में यहाँ पर आपके profile picture दिखाई देता है नीचे corner में आपको इस पर click करना है जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपका Instagram का profile page open हो जाता है जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अब दोस आपको एक option देखने को मिलता है settings and privacy का आपको इस वाले option पर click करना है जैसे click करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपके सामने एक page open होता है और यहाँ पर फीच से बहुत सारे option आपको देखने को मिलता है अब देखिए दोस्तों हमें तो अपने Instagram account को delete करना है तो यहाँ पर आ option मिलेगा वो कहां मिलेगा तो चलिए इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है आपको सबसी नीचे इस तरीके से scroll करके आना है सबसी नीचे जब आप इस scroll करके आएंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखिए आपको एक option देखने को मिलना है help का तो आपको इस वाले option पर click कर जैसे आप click करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर एक नया page open होता है और यहाँ पर आपको कुछ option देखने को मिलता है अब दोस्तों देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही आपको follow करना है और उसी तरीके से आपको चल स्कॉलना है ठीक है अब देखिए दोस्तों आपको करना क्या है अब यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलता है help Center का तो आपको इस वाले option पर klick करना है जैसे आप klick करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखिए एक नया page open होता है और यहाँ पर आपको कुछ option देखने को इस three line पर click करना है click करेंगे यहाँ पर loading होगा और यहाँ पर एक page open होता है और यहाँ पर देखिए आपको कुछ option देखने को मिलता है मिल दाना अब देखिए यहाँ पर भी आपको delete करने का कोई option नहीं मिलेगा अब जैसे बता रहा हूँ आपको वैसे ही करना है यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एक option मिलना है manage your account आपको इस वाले option पर click करना है जैसे आप click करेंगे फिर से एक नया page open होता है और यहाँ पर आपको कुछ option देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको तीन option मिलता है यहाँ पर पहला number option बोला है temporarily deactivate your Instagram account यह deactivate क्या होता है देखिए जब आप अपने account को deactivate करते हैं तो आपका account जो होता है वो Instagram से छुप जाता है मतलब कि अगर कोई बंदा आपके Instagram account को खोजेगा तो आपका Instagram account उसको Instagram पर नहीं मिलेगा तो वो क्या होता है Instagram से छुप जाता है delete your Instagram account का मतलब होता है कि आपका जो Instagram account है वो temporarily क्या होगा वो delete होगा ठीक है? और एक होता है permanent delete जो हमेशा हमेशे कलिए Instagram account से delete हो जाता है तो अगर आप इस पर click करते हैं temporarily Instagram account तो यहाँ पर भी आपको कहीं पर भी Instagram account को delete करने का option नहीं मिलता है देखिए यहाँ पर आपका page खतम भी हो गया है यहाँ लेकिन आपको यहाँ पर कहीं पर भी Instagram account को delete करने का option नहीं मिलता है अगर आप इस पर भी click करेंगे यहाँ पर भी देखिए आपको Instagram account को delete करने का option नहीं मिलता है यहाँ पर लिगरा टेम्परोरली डीक्टिवेट यूर अगाउंट नीचे स्कॉल करके देखिएगा आपको कहीं पे भी इंस्टागराम अगाउंट को डिलीट करने का अप्शन नहीं मिलता है तो यहाँ पे भी आपको नहीं मिला ठीक है आप देखिए यहाँ पर लिग रहा है access and download your information on instagram इस पर भी आपको instagram account delete करने का option नहीं मिलता है चलिए अब देखिए आपको अगर instagram account को delete करना है तो आप उपर वाले option पर click करेंगे temporarily deactivate your instagram account आपको इस पर click करना है click करेंगे तो आपके सामने देखिए यहाँ पर कुछ option देखने को मिलता है यहाँ पर देखिए बहुत सारी option मिलता है यहाँ पर देखिए दोस्तों लिख रहे है note follow this instruction if you id like to delete your instagram account तो आपको करना क्या है दोस्तों आपको इस delete your instagram account वाले option पर click कर देना है तो हम क्या करेंगे इस पर इस तरीके से click कर देंगे click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक page open होता है और यहाँ उपर में लिखा रहता है delete your instagram account और इसके नीचे लिखा हुआ android app help नीचे आपे scroll करके देखिएगा यहाँ पर इस पर इस पर क्लिक कर देना है click कर दिये, click करेंगे तो देखिए नीचे में आपको कुछ option देखने को मिल जाता है नीचे में एक option आपको मिलना है mobile browser help आपको इस वाले option को select कर लेना है select कर लिए तो यहाँ पर देखिए दोस्तो एक नया page open हो गया और यहाँ पर आपको नीचे में scroll करके आईएगा तो यहाँ पर देखिए आपको एक option देखने को मिलना है लिख रहा है कि to request the permanent deletion of your account from your mobile browser यहाँ पर आपको option मिलना है account को delete करने का यहाँ पर बोल ला है ना permanent deletion of your account from your mobile browser तो यहाँ से आपका instagram account delete होगा तो यहाँ पर लिखा है delete your account आपको इस वाले option पर click कर देना है जैसे आप click करते हैं दोस्तो तो यहाँ पर देखिए एक page open होता है और यहाँ पर साप सब्दों में लिखा गया है delete your account नीचे में लिख रहा है why do you want to delete your account मतलब कि आप अपना account क्यों delete करना चाहते हैं कोई reason दीजिए region यहाँ पर जैसे इस तीर पर आप click करेंगे तो region यहाँ पर आजाता है कि आप अपने account को delete करना क्यों चाहते हैं तो यहाँ से कोई एक region आप select कर लिजेगा तो मान के चलिए कि अगर आप create a second account अगर आप दूसरा account खोलना चाहते हैं और इस वाले account को delete करना चाहते हैं तो आप इस पर click कर देजेगा इस तरीके से click कर देंगे तो यह वाला region आपका select हो गया उसके बाद से दोस्तो देखिए आपको यहाँ पर एक option देखने को मिल जाता है re-enter your password तो आपको क्या करना है दोस्तो आपके instagram account का password यहाँ पर type कर दना है और देखिए दोस्तो instagram का password टाइप करने के बार नीचे में यहाँ पर क्या लिख रहा है कि आपका account देखिए क्या लिग रहा है 27 माज तक बन दोगा मतलब कि आपको एक महीने का महलत देता है कि अगर बीच में आपका मन बदल जाता है आप चाहते हैं कि इसकी account को फीज से चलाना तो आप एक महीने के अंदर में इसको restart कर सकते हैं तो यहां पर दे रहा है आपको time भी देता है कि 27 मार्च तक आपका account यह रहाएगा इससे पहले आप लॉगिंग करना चाहते हैं तो लॉगिंग कर सकते हैं अगर 27 मार्च के बाद आप लॉगिंग करने के लिए जाएगा तो आपका account Instagram से हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा तो password यहां पर डाल देना है उसके बाद से delete फैसल यहां पर जो आपका account का यूजर नेमो का वो सो करेगा इस पर आपको click कर देना है जैसे आप click कर देंगा दोस्तो तो आपके Instagram के account हमेशा हमेशा के लिए delete हो जाएगा तो दोस्तो इस process के माध्यम से आप बड़े असानी से आप अमने Instagram account को Instagram के नए update आने के बाद delete कर सकते हैं तो यह एक नया तरीका है पहले इसका जो process था वो अलग था लेकिन अब Instagram ने update लाया है जिसके वैसे Instagram को delete करने का जो process है बिलकुल बदल गया है तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ओल पर प्रेस कर लेजिएगा फिर मिलते हैं एक नए और इंटेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई